अलो दोस्तों स्वातार आपका अपनी य्टूब चनल मेडिसीन पर स्वाज की शुड़ में हम बात करते हैं डायना पर एक्यू इंजेक्शन के बारे में तो संपुर्ण जानकारे के लिए वीडियो के इन तक बने रहें और मारे चैनल पर पहले बारे चैनल को सब्सकाइब पर दे और बेल आइकन को प्रेस करते ताकि चिपी में नया वीडियो अप्लोड करूं तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचाए तो बात करते हैं डायना पर एक्यू इंजेक्शन की पार्मेंट डायना पर एक्यू इंजेक्शन एक ट्रॉल का फार्मासुटिक तो डायना पर एक्यू इंजेक्शन में डायकलोफनिक 75 ml लिक्विड एवलेबल होता है जो के दर्द निवा रख्का काम करता है बोडी में डायना पर एक्यू इंजेक्शन एक रुमेटाइड और्थियो राइटिस और्थियो और अधिक छोटों जैसे ही इस्तती में दर् हैं जहां पर मुह द्वारा लेना संभव नहीं होता है कि डायना पर एक्यू इंजेक्शन को एक हेल्थी के प्रोफेशनल द्वारा इंजेक्शन की रूप में एड्मिनिस्टिशन किया ज़ता है करपया सब्यों इसका सेल्प उप्योग ना करें अगर आपको प्याले कभी अड़ियर रोग है या इस्ट्रोक आया हुआ है हाड अटेक तो अपने डॉक्टर की जानकारी की अनुसार इसका उप्योग के लगए है कि डायना पर इंजेक्शन में एक इस्ट्राइड भी थोड़ा एवलेबन होता है जिसकी कारण आपको हाड अटेक की प्रोब्लम भी की आज सकते इसलिए डॉक्टर की जानकारी की अनुसारी डायना पर इंजेक्शन का उप्योग कर सकते हैं डायना पर इंजेक्शन नॉर्मल दर्द के लिए इसका उप्योग किया जाता है जैसे की जोडों के दर्द किसी की छोट लगने के कारण दर्द शेड़ दर्द होता है डायना पर एक्यू इंजेक्शन के कुछ साइड बैक्ट भी हैं जैसे की चक्कराना बोड़ी का बारीपन होना गेस बनना अधी डायना पर एक्यू इंजेक्शन आपको हर मेडिकल इस्टोर पर एवलेबल मिल जाएगा डायना पर एक्यू इंजेक्शन बारे में कुछ भी डाउट हो तुमारे कमर्स में बता दी आज की लिए इतना है दोस्तों मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखें थैंक्यू फॉर मार्वाचिंग वीडियो थैंक्यू दोस्तों